लेकिन उससे पहले बहुत-बहुत स्वागत है आप सबका जुपिटर की फिंगर रिंग फिंगर लगभग एक समान है बल और बुद्धी में सामझत से बिठाना जानते हैं रिस्क वहीं पर लेते हैं जहां पर सिर्फ बेनिफिट हो नुकसान उठाना इन्हें अच्छा नही है टाइम को पैसे को वर्क को आप मैनेज करना चांते हैं लो सेट है शब्दों का भौप अब आया जाता है कोई भी घखना कर्म हो या सिच्वेशन हो सही तरीके से शब्दों में ढाल करके आप बया नहीं कर पाते हैं आप कहना कुछ चाहते हैं कह कुछ और देते हैं सामन जादा होगा कि little finger और ring finger की बीच में space है यह कि नहीं और उठी यदि हटा दें तो यह finger यहां से अटस्ट हो जाएगी उंगलियों की बीच में space नहीं है कर्चीले कम होते हैं कर्चीले कम होने की वज़े से money management आपका अच्छा रहता है आँग बंद करके आप किसी पर भी भरूसा नहीं करते है अंगुठा का फिच्छा है आपका planning आप अच्छे से बनाना जानते हैं implement भी सही तरीकी से करना जानते हैं compromising nature थोड़ा बहुत है आपक जिने आप पसंद करते हैं या जिनका आप सम्मान करते हैं उनके लिए compromise करने के लिए तयार रहते हैं अंगुठे का ये वाला पार्ट भारी हो जाए heavy हो जाए या चौड़ा जारा देखे आपको गुसे के दिखता देखने को मिलती है इस picture के हिसाब से अंगुठा आपका straight स्ट्रेट है स्ट्रेट अंगुठा में लंसार सुभब नहीं देता है ऐसे लोगों के दोस्तों की संख्या कम होती है हाट लाइन आपकी इनिशेट होते वे दिखाई दे रही है सटान से पैसा सबसे ज़्यादा important होता है आपके लिए family उसके बाद selfish हैं आप लेकिन इतना स्वारती होना फाल मिस्ट्री में अच्छा माना जाता है ऐसे लोग अपने जीवन में सफल अधिक होते हैं आपकी हाट लाइन certain time period तक break होंके चलती भी दिखाई दे रही है इस तरह से हाट लाइन पे break का लगना बिलकुल भी या cover टाना बिलकुल भी अच्छा नहीं होता है एक certain time तक आपको सफलता बहुत मिलीगी ये guarantee है लाइफ लाइफ लाइन और माइड लाइन पर बंधन यूग चल रहा है बंधन यूग जब तक आपकी हतेली में activate रहता है ये सही माइने में आपको सफल होने नहीं देता सफलता मिलती भी है तो आपकी काविलियत से बहुत कम ये आर् बढ़ाई दे रहा है मंगल से मंगल से माडना के निशेट होना सही नहीं होता है ये लोग अपनी शम्ताओं का अच्छे से आँखले नहीं कर पाते हैं इसलिए जिस भी फिल्ड का चुनाओ करते हैं घलत करते हैं ये वावस्ता संघर्ष में बीटता है सफलता है नहीं दे कम आयू में नहीं हो पाते हैं लेकिन आपके माडनाइन में बहुत बड़ा चेंज आता हुआ दिखाई दे रहा है 36 के आसपास से इस आयू के बाद आपको जीवन में बहुत सफलता मिलेगी मतब अत्यधिक इतनी इतना बड़ा परिवर्तन मैंने बहुत कम लोगों के हाथ में देखा है जब उनकी माडनाइन एक साटें टायम पेडियर तक बहुत ही ज़्यादा प्रेशर लेके चल रही है और अचानक से माडलाइन इकदम से स्मूथ हो जाती है सफलता काफी मिलेगी और जीवन सुप में रहेगा लेकिन एक समय के बाद वो समय कौन सा होगा इस वाइस एनालाइसिस पर जबाएंगे तभी आपको बताएंगे लाइफलाइन आपकी एजिप्टर से इनिशेट हुई है मन की सभी एक्षान लगबग पुरी हो जाती है और इस तरह सी गोलाई में ये वेनस माउंट को गेरती है ऐसे लोग गवर्मन जॉब, पॉलिटिक्स, स्पिरिच्वालिटी का फिल्ड समाज सिवा के शेत्र में लाइफलाइन आपकी मून माउंट से इनिशेट हुई है मून माउंट से इनिशेट होना बताता है ऐसे लोगों का भागयूत है घर से जितना दूर ही रहेंगे इतना होगा ये इनसे एंट पालमिस्ट्री के बुक में आपको मेलेगा सचाई क्या होती है इन लोगों को रि इसी विज़े से पहले ये कहा जाता था कि आप अपने घर से दूर रहें, सफल होंगे, सचाई कुछ और होती है, घर से दूरी कोई माइने नहीं रखती है, लेकिन उमीद किसी से मत रखेगा, अपने घरवालों से या रिलेटिब से कि वो आपकी help करेंगे, मत रखेगा, इस मांड लाइन का फाइदा मिलता हुआ, आपको 36 के बाद से, यानि 36 वर्ष के आयू के बाद से, होता हुआ दिखाई दे रहा है, ये मांड लाइन थोड़ा वद आपको तनाशाही रवया भी देगा, आपकी हाथ में एक नहीं बलकि कई शुकरवले हैं, इतनी जादा शुकरवले जिनके हाथ में होते हैं, दो तीन से जादा, ये mood swing का problem बहुत देता है, अचानक से कभी आप बहुत खुश हो जाते हैं, अचानक से कभी बहुत दुखी हो जाते हैं, ये problem की rate करता है, लेकिन ऐसे लोग जिस घर में भी जाते हैं, मालक्ष्मी की विशेश करवा उस घर में देखने को मिलती हैं, ये होती है middle finger, ये होती है ring finger, इसके बीच में यहाँ पर यदि एक line है, सफलता आपको 30 से पहले मिलेगी और आपकी काभिले से ज़्यादा मिलेगी, लेकिन यदि दो line है सफलता आपको 30-35 के बाद मिलेगी, 40 के बाद मिलेगी और आपकी काभिलियत के हिसाब से मिलेगी जपिटर का mount आपका shift होता हुआ दिखाई दे रहा है, ऐसे shift भाइस भी इसने space थोड़ा कम लिया है, ये आपके परिवारिक सुखों में कमी करता है, ये shift होता हुआ दिखाई दे रहा है सटान के तरफ, family life, social life, marriage life आपकी अची नहीं रहती है, समस्य आई रहती है जिबन मे यदि आप चाहते हैं कि आपकी family life, marriage life, social life सभी अच्छे रहें, आपको जपिटर के remedies करने होंगे सटन का mount यहां से दबावा है, ऐसे लोगों को जीवन में कभी न कभी लोन ही लेना होता है, लोन की समस्य रहती है हो सकता है पैसा आप किसी government सेक्टर से उठाएं या private सेक्टर से उठाएं या किसी इनसान से आप ऐसे उधार लें, लेकिन उधार की समस्य रहती है sun mount हलका सदबावा है, सभलता में देरी कई सूचक होता है, mercury का mount ठीक है, business है से strong देता हुआ, दिखाई दे रहा है इनमास ठीक है, आपका बढ़िया है, हलका सोभार ज़्यादा लेवे दिखाई दे रहा है, गुस्य के दिखता रहती है, लोगों के अंदर health को लेकर के major issues तो नहीं है, लेकिन फिर भी खानपान का विशिश करके ध्यान रखेगा luxurious life होगी, बट उसका बहुत अधिक addiction आपको नहीं होगा, उसके विना भी कभी रहने का मौका मिले तो अब राम से रह जाएंगे अंगलियों पे या तेली पे ज्यादा परवका जाना या आड़ी रेखाओं का होना उंगली समीत इसके नीचे मौजूर माउंट्स के गुनों को खम कर देता है, मौन माउंट शिप्ट होता हुआ दिखाई दे रहा है, वेनस के तरफ जबान पर कोई शब्द बैठ जाता है, फैमिली लाइफ, सोशल लाइफ, मैरे जाता है, तो इनसान उसी को रिपीट करने लगता है, मेरे भी ये शब्द एकदम से बैठ गया है, यहां पर फैमिली का मौफट है, जो दिल में है, वो जबान पर है, पीट पीछे बात करने की आपकी आदत नहीं है, तीन उगलियों का भी इस लगबग एक समान है, समझदार होते हैं, सही समय का फाइदा उठाना अच्छे से जाते हैं, आपकी आर्थिक इस्तेती भी 36 के बाद से जादा सनमाउंट पर आपकी फिश के साइन का, नहीं यह फिश का साइन नहीं है, कम्प्लीट नहीं है, यहां पर आपको कट बनता हूँ, अदिक रहा है, बट आगे भी इसका कहीना कट बनना चाहिए, फेस नहीं है, पूछ है Лेकिन मुझ नहीं है, इसका, इसलिए फिश का साइन कम्प्लीट नहीं है, और जब तर इब कम्प्लीट नहीं है, कोई भी दावा इसको लेकर के करना सही ही होगा वैसे भी फिश का साइन यदि आपके Sun Mount पे होता है यह Sun Mount की Efficiency को बढ़ा देता है झहां पर इनसान को लाखों maj जिगा हजारों कमाने हैं लाखों कमाते हैं ऐसे लोग बट अभी फिलाल आपके हाफ में फिश का साइन कम्पलीट नहीं है ट्राइंगल बड़ा है, जितना बड़ा ट्राइंगल होगा, उतनी ही बड़ी, आपको सफलता मिलेगी या उतना ही अच्छा आपका जीवन होगा, आपका जीवन बहुत बड़िया, आने वाली भुविश्य में होगा, अच्छा होगा, काफी अच्छा होगा, विश्णु चिने का बनना सन लाइन पर पॉजिटिव होता है यह आपको सफलता अधिक देता है अभी काम करते हैं इस वाइस अनलाइसिस बिठाते हैं फिर देखते हैं आपके जीवन में कब क्या परिवर्तन आनी जा रहा है मर्कृरी के मांच पर एक या दो लाइन है आपके आप अपनी मन की बात किसी से कहने पाते हैं और दूसरों की समस्याओं को समझने की खाविलियत भी आपके अंदर थोड़ी वीक है इसके साथ ही यह साइन जिनके भी हाथ में होती है ऐसे लोग अपने जीवन में संपती बनाते हैं बढ़ियां बनाते हैं अधिक बनाते हैं बहुत ज़्यादा बनाते हैं यहां तक इनकी कई कुस्ते बैटके खा सकती है लेकिन सफलता आपको बहुत देली से मिलती है थोड़ी पाइब के बाद यह फोड़ी के बाद मिलती ह अब ही काम करते हैं, इस वाइस अनलाइसस स्टार्ट करते हैं, देखते हैं आपके जीवन में कब क्या चिंज आने जा रहे हैं, में इवेंट, कब आपके जीवन में क्या चिंज आएगा, बस वो में इवेंट में आपको बताऊंगे सोला में कोई न कोई इशूज आया आपके जीवन में समस्याती भी दिखाई दे रही है अठारा में परिवर्दन आया 23 में जीवन को दिशा मिली और 24 में शादे भी आपकी 23 में भी कोई न कोई चेंज आया था 27.5 में कुछ न कुछ परिवर्दन आया ट्वांटी एट ट्वांटी नाइन में छोटी छोटी दो आप शोट हैं तो खुशी मिलती हुई इस सायू में दिखाई देडी है कोई ना कोई खुशी तो आको मिली है आप मतलब छोटी सी ऐसा नहीं कि आपकी लाइफ को एकदम से चेंज कर दिया इस पल नहीं इतनी खुशी मिलती हुई देख रही है 31.5 में चेंज आता हुई देख रहा है बदलाओ की स्तती है कोई ना कोई परिवर्तन 31.5 में आपकी जीवन में आएगा 33 में आपशूट है खुशी मिलती हुई उबलब्धी मिलती हुई सफलता मिलती हुई दिखाई दे रही है आपको 36 में 36 से ही मेलनी आपका भाग्य होते हैं 36 के बाद आप कभी भी जीवन में पीछे मुड की देखने वाली नहीं है नहीं मेली अगर देखा जाए ऐसे तो 36 के बाद से बहुत ज़्याद आप सफल होंगे लेकिन 33.5 से ही आपकी जीवन में खुश्यों के इंट्री होनी स्टार्ट हो गई है 40 में कोईने कोई इस्चुज या इन्वेस्मेंट आता हुआ दिखाई दे रहा है 42 में आपशूट है 46 में बहुत बड़ा आपशूट है 49 में आपशूट है मतलब उसके आपशूट मतलब होता है लाइफ लाइफ लाइन से अब ब्रांचिस का निकलना इसके बाद से आपके जीवन में ना तो समस्याए है ना जंजट है सुकुन से भरी जिंदगी है अभी तक जैसे भी इस्तिति आपकी रही है जो भी लाइफ आपने जीए उसे कहीं बेतर इस्तिति में 32 के बाद से ही आप जाते वे देख रहे हैं क्योंकि 32 के बाद से आप प्राब्लम्स नहीं हैं चुट-चुटी ही सही लेकिन आपशूट्स हैं लाइफ में आपको बड़ी सफलता मिलते हुए दिख रही है वैपार के शेत्र में आपको ख़दम आगे बढ़ाना चाहिए बहुत सफल होंगे आप आपने कहा कि गुरू के परवत पे आपके स्वास्तिक के साइन है नहीं यह स्वास्तिक के साइन है जो सभी एक दूसरे से अटैस्ट है यह स्वास्तिक के साइन है अब स्वास्तिक का साइन यदि बनेगा तो वो सिंगल बनेगा एक ही लाइन दस लाइनों की हल्ट से नहीं बनेगा यह एक लाइन आएगी ऐसे मुड़ेगी एक लाइन आएगी ऐसे मुड़ेगी ये उसको शोग कर रहा है, आप जमीन जादा दिया घर मिला करके नहीं भी कुछ तब भी 19 से जादा 20 से जादा प्रोपर्टी के साइन है आपके हाथ में, पैसा बहुत बनाएंगी आप, संपती अत्यधिक अरजित करेंगी जीवन में, ये इसको बता रहा है, स्वास्तिक और ये फिश का साइन नहीं, ये सब नहीं है हाथ में, अगर होता तो दिख जाती है चीज़ें, अब जबरदस्ती कीजिए, हाँ छोटी से फिश की साइन है, बड़ी फिश की साइन है, नो, सबसी पहली बात मैं आपके लोगों की दिमाग से ये चीज़ें निकाल दूँ, परिवर्तन ही आएगा, जीवन में परिवर्तन लाता है दो लाइन, एक तो आपकी लख लाइन, अच्छे शेप में है, अच्छे तरीके से मूव करती भी दिख रही है, पैसा दे गई, चाहिए किस कहीं से भी पैसा आए, पैसा अच्छा खासा आएगा, और आपकी पैसा भी अच्छे नहीं है आपके, फिर भी आप बहुत अच्छे लाइप जीने, इतना अंतर होता है, अब ये साइन, अहां, जहां तक रही स्वास्तिक की साइन की बात, एक तो स्वास्तिक की साइन रेर होती है, ना आपकी बराबर हातों में मलती है, हम जबरदस्ती करक स्वास्तिक नहीं बना सकते हैं, वो बिलकुल डिफरेंट होती है, अभी तक मैंने हजार, दो हजार से ज़ादा लोगों के हाथ देखे हैं, सिर्फ एक इंसान के हाथ में मुझे रियल में स्वास्तिक देखा, जो सिंगल लाइन से बनावा है, यानि दो चिंता करने के आविशक्ता नहीं है, कि बर्मांड नहीं इनके हाथ में साइन बहुत बढ़ियां दिये हैं, लाइन बहुत सही दिये हैं, आपको इसकी फिकर करने के आविशक्ता नहीं है, क्योंकि ये इस दुनिया में हजार, दो हजार, दस हजार, बीस हजार, पचास हजार के लिए नहीं आई हैं लाखों या करोड़ों की प्रपटी होगी इनके पास इसलिए चिंता मत कीजिए अभी हाला दे कर कि आपको लग रहा होगा कि भाई इनका गुजारा कैसे चलेगा आने वाले टाय में इनकी वज़े से कई रोगों का गुजारा चलेगा बस इतना काफी कि अब बताने के लिए आज के लिए चेकर दन बाबाएं